भोजन किसे कहते हैं? उत्तर, शरीर के पोषण एवं ऊर्जा के लिए हम जिन भोज्य पदार्थों को ग्रहण करते हैं उसे भोजन कहते हैं। अगला प्रश्न, पोषक तत्व को परिभाषित कीजिए। उत्तर, वे तत्व जो शरीर को शक्ति प्रदान करते हैं तथा शरीर की वृद्धि एवं विकास के लिए आवश्यक होते हैं, इन तत्वों को पोषक तत्व कहते हैं। अगला प्रश्न, भोजन के कार्य लिखिए। उत्तर, पहला है शरीर के तापमान को बनाए रखना। दूसरा, शरीर को ऊर्जा एवं शक्ति प्रदान करना। तीसरा, मांसपेशियों को सक्रिय रखना। और चौथा, शरीर की विभिन्न रोगों से रक्षा करना। अगला प्रश्न, पौधों के मुख्य भाग कौन-कौन से होते हैं? उत्तर, जड़, तना, पत्ती, फूल व फल पौधों के मुख्य भाग होते हैं। अगला प्रश्न, उन पौधों के नाम लिखिए जिनकी जड़ों को हम भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। उत्तर, मूली, गाजर। अगला प्रश्न, आलू, लहसुन, प्याज में पौधे के किस भाग को भोजन के रूप में ग्रहण किया जाता है? उत्तर, तना। अगला प्रश्न, भोजन में पाए जाने वाले पोषक तत्वों के नाम लिखिए। उत्तर, पहला है कार्बोहाइड्रेट, फिर प्रोटीन, वसा, विटामिन्स, खनिज लवण, जल। अगला प्रश्न, कार्बोहाइड्रेट के प्रमुख स्रोतों के नाम लिखिए। उत्तर, ज्वार, मक्का, बाजरा, मोटे अनाज, चावल, आलू, केला, गन्ना, शक्कर आदि। अगला प्रश्न, पोषक तत्वों से प्राप्त ऊर्जा को किस इकाई में मापा जाता है? उत्तर, कैलोरी। अगला प्रश्न, एक ग्राम प्रोटीन एवं एक ग्राम वसा से कितनी ऊर्जा मिलती है? उत्तर, एक ग्राम प्रोटीन में चार कैलोरी ऊर्जा एवं एक ग्राम वसा में नौ कैलोरी ऊर्जा मिलती है। अगला प्रश्न, प्रोटीन के प्रमुख स्रोत कौन-कौन से हैं? उत्तर, चना, मटर, मूंग, मसूर, उड़द, सोयाबीन आदि। अगला प्रश्न, किस पोषक तत्व को शक्तिदायक ईंधन कहा जाता है? उत्तर, वसा। अगला प्रश्न, विटामिन्स कितने प्रकार के होते हैं? उत्तर, विटामिन्स निम्नलिखित प्रकार के होते हैं: vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K.
अगला प्रश्न, कौन कौन से विटामिन वसा में घुलनशील होते हैं? उत्तर, विटामिन ए, डी, ई तथा के। अगला प्रश्न, जल में घुलनशील विटामिन के नाम लिखिए। उत्तर, विटामिन बी तथा सी। अगला प्रश्न, रात में ठीक से दिखाई न देना किस रोग का लक्षण है? यह किस विटामिन की कमी के कारण उत्पन्न होता है? उत्तर, रतौंधी, और जो विटामिन की कमी है वो विटामिन ए। अगला प्रश्न, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? उत्तर, बेरी बेरी। अगला प्रश्न, स्कर्वी रोग का लक्षण लिखिए। उत्तर, मसूड़ों में सूजन, दांत से खून आना आदि। अगला प्रश्न, विटामिन डी के प्रमुख स्रोत लिखिए। उत्तर, सूर्य का प्रकाश, मक्खन, दूध आदि। अगला प्रश्न, रेशे अर्थात रफेज का भोजन में क्या महत्व है? उत्तर, रेशे अर्थात रफेज फाइबर युक्त पदार्थ होते हैं। रेशे शरीर को कोई पोषक तत्व प्रदान नहीं करते, किंतु इनकी भूमिका अपशिष्ट पदार्थ को शरीर से बाहर निकालने में होती है। इनकी कमी से आहार नाल में भोजन आवश्यकता से अधिक समय तक रुका रह जाता है तथा कब्ज आदि अनेक प्रकार के रोगों को जन्म देता है। अगला प्रश्न, रेशे अर्थात रफेज के स्रोत क्या हैं? उत्तर, रेशे अर्थात रफेज के स्रोत चोकर युक्त आटा, वो गेहूं का हो सकता है, मक्का, ज्वार, बाजरा, दाल, दलिया, ताज़े फल एवं सब्जियां हैं। अगला प्रश्न, हमारे शरीर का लगभग कितने प्रतिशत भाग जल है? उत्तर, साठ से सत्तर प्रतिशत भाग। अगला प्रश्न, किन पदार्थों को रक्षात्मक पदार्थ कहते हैं? उत्तर, विटामिन्स एवं खनिज लवण युक्त पदार्थों को रक्षात्मक पदार्थ कहते हैं। अगला प्रश्न, जल के कार्य लिखिए। उत्तर, पहला है पाचन के पश्चात शेष अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से निष्कासित करना। दूसरा, त्वचा के भीतर के दूषित पदार्थों को पसीने के साथ बाहर निकालना। तीसरा, शरीर के तापमान को संतुलित करना। और चौथा, त्वचा को स्वस्थ बनाए रखना। अगला प्रश्न, संतुलित आहार किसे कहते हैं? उत्तर, पूरे दिन में जो कुछ भी हम खाते हैं उसे आहार कहते हैं। जिस आहार में सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में उपस्थित हों उसे संतुलित आहार कहते हैं। अगला प्रश्न, कुपोषण के सामान्य लक्षण लिखिए।
उत्तर, पहला, शरीर की वृद्धि रुकना। अगला, मांसपेशियां ढीली होना अथवा सिकुड़ जाना। अगला, झुर्रियां युक्त पीले रंग की त्वचा होना। अगला, शीघ्र थकान होना। अगला, चिड़चिड़ापन तथा घबराहट होना। अगला, कमजोरी तथा शरीर का वजन कम होना। अगला, हाथ पैर पतले एवं पेट फूल जाना अथवा शरीर में सूजन आना। अगला प्रश्न, प्रोटीन व कैलोरी की कमी के कारण उत्पन्न कुपोषण जनित रोगों का नाम क्या है? उत्तर, मेरस्मस। अगला प्रश्न, क्वाशरकोर रोग किस पोषक तत्व की कमी के कारण होता है? उत्तर, प्रोटीन की कमी के कारण। अगला प्रश्न, वो कुपोषण जनित तीन रोगों के नाम लिखिए। उत्तर, मेरस्मस, क्वाशरकोर तथा एनीमिया। अगला प्रश्न, एनीमिया रोग के लक्षण लिखिए। यह रोग किसकी कमी के कारण उत्पन्न होता है? उत्तर, नाखून का सफ़ेद पड़ जाना, पैरों में सूजन आ जाना, भूख कम लगना आदि एनीमिया रोग के लक्षण हैं। यह रोग आयरन की कमी के कारण उत्पन्न होता है। अगला प्रश्न, स्वास्थ्य से आप क्या समझते हैं? उत्तर, स्वास्थ्य वह अवस्था है जिसके अंतर्गत शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक कार्य समुचित क्षमता द्वारा उचित प्रकार से किया जा सके। अगला प्रश्न, विश्व स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? उत्तर, सात अप्रैल। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उनको भी जानते हैं। भोजन मानव की प्राथमिक आवश्यकता है। कार्बोहाइड्रेट्स एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को ऊर्जादायक या शक्तिदायक खाद्य पदार्थ कहते हैं। प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थों को वृद्धिकारक खाद्य पदार्थ कहते हैं। चाय एवं कॉफ़ी में कैफीन नामक नशीले पदार्थ के पाए जाने के कारण इनका अत्यधिक सेवन स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। हमेशा मौसमी फल एवं सब्जियों का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि गैर मौसमी फल महंगे होते हैं तथा कम पौष्टिक होते हैं। आयोडीन की कमी से घेंघा रोग हो सकता है। हड्डियों एवं दांतों का कमज़ोर होना कैल्शियम की कमी के कारण होता है। दांतों के इनामेल निर्माण में फ्लोरीन सहायक है। इसकी कमी के कारण दांतों के इनामेल का क्षरण हो सकता है। पक्षाघात, पैरालिसिस एवं जनन क्षमता में कमी विटामिन ई की कमी के कारण हो सकती है।